नमस्कार, Jharkhand समाचार में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं आज की ताजा मुख्य खबरों को।
Jharkhand में डिलिस्टिंग महारैली में बोले पद्म भूषण कड़िया मुंडा, धर्म परिवर्तन करने वालों को नहीं मिले आरक्षण का लाभ। जनजाति सुरक्षा मंच द्वारा रविवार को रांची के मोरहाबादी मैदान में उलगुलान आदिवासी डिलिस्टिंग महारैली का आयोजन किया गया। इस महारैली में बड़ी संख्या में जनजाति समाज के लोग Jharkhand के विभिन्न जिलों से पहुंचे। इस रैली का मुख्य मुद्दा था कि जिसने जनजाति के मत या विश्वासों का परित्याग कर दिया हो और ईसाई या इस्लाम धर्म अपना लिया, अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी का नहीं समझा जाए और उसे अनुसूचित जनजाति के आरक्षण का लाभ नहीं मिले।
उसे हो और
पद्म भूषण कड़िया मुंडा ने कहा कि ईसाई या इस्लाम धर्म अपना चुके लोगों को अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं समझा जाए, उन्हें आरक्षण का लाभ भी नहीं मिले। राष्ट्रीय संयोजक पूर्व मंत्री गणेशराम भगत ने कहा कि देश की 700 से अधिक जनजातियों के विकास एवं उन्नति के लिए संविधान निर्माताओं ने आरक्षण एवं अन्य सुविधाओं का प्रावधान किया था, लेकिन इन सुविधाओं का लाभ अधिकतर वे लोग उठा रहे हैं जो अपनी रूढ़ी प्रथा छोड़कर ईसाई या मुस्लिम बन गए हैं और इन सुविधाओं का 80 प्रतिशत लाभ मूल जनजाति समुदाय से छीन रहे हैं। Jharkhand में निर्मल महतो की जयंती पर Ashu party करेगी जनसभाएं, प्रतिमा का अनावरण करेंगे पूर्व मंत्री रामचंद्र सहिस। Ashu party आज 25 दिसंबर को आजसू के संस्थापक और Jharkhand आंदोलनकारी सहित निर्मल महतो की तिहत्तरवीं जयंती राज्य भर में मनाएगी। केंद्रीय मुख्य प्रवक्ता डॉक्टर देवशरण भगत ने बताया कि Jharkhand अलग राज्य आंदोलन के प्रेरणा निर्मल महतो का नाम Jharkhand के वजूद से जुड़ा है। निर्मल दा हमारी सोच को ऊर्जा प्रदान करते हैं। उनकी तिहत्तरवीं जयंती पर Ashu party राज्य के सभी गाँवों, पंचायतों, प्रखंडों, विधानसभा क्षेत्रों और जिलों में सभाओं का आयोजन करेगी। इस दौरान निर्मल महतो की सोच को जन जन तक पहुँचाने का संकल्प लिया जाएगा। Jharkhand के पूर्व मंत्री रामचंद्र सहित मुकरूडी हलुदबनी मोड़ पर शहीद निर्मल महतो की प्रतिमा का अनावरण भी करेंगे। देवघर में झालबो एम्प्लॉयज फेडरेशन की बैठक, सेवा नियमित नहीं होने पर चरणबद्ध आंदोलन का ऐलान। रविवार को Jharkhand local bodies employees federation Santhal Pargana प्रमंडल की बैठक स्थानीय के के एन स्टेडियम के समीप स्थित सामुदायिक भवन में प्रदेश अध्यक्ष अशोक कुमार सिंह की अध्यक्षता में संपन्न हुई। बैठक में देवघर व Giridih नगर निगम सहित गोड्डा, मिहिजाम, Dumka, साहेबगंज, जसीडीह, बासुकीनाथ, पाकुड़ और राजमहल के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। मौके पर प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि सरकार बार बार नारा देती है कि समाज के अंतिम पंक्ति में खड़े व्यक्ति को लाभ दिया जाएगा, तो नगर में कार्यरत सफाई मित्र को सरकार न्याय नहीं कर रही है। ऐसी स्थिति में आमजन का क्या हाल होगा, यह सहज ही अंदाजा लगाया जा सकता है। चुनावी वर्ष में मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि वर्षों से कार्यरत दैनिक वेतनभोगी कर्मचारियों की सेवा नियमित करने की बात पर न्याय करेंगे। इन्हीं सब समस्याओं को लेकर फेडरेशन की राज्य स्तरीय बैठक रांची में 3 जनवरी को आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा 24 जनवरी को जागृति रैली सह धरना सभी नगर निकाय में चलाया जाएगा, जबकि 25 जनवरी को निकाय स्तर पर मशाल जुलूस निकाला जाएगा। इसके बावजूद यदि सरकार सर्वोच्च न्यायालय के निर्देशानुसार दैनिक वेतनभोगी कर्मियों की सेवा नियमित नहीं करती है तो आंदोलन को तेज किया जाएगा।
Jharkhand के सीएम का ईडी से बचना कठिन, आने वाले समय में यहां के कई और अफसर जेल में आएंगे नजर, BJP ने कहा। भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता सैयद जफर इस्लाम के मुताबिक Jharkhand के CM Hemant Soren के खिलाफ करप्शन से जुड़े कई पुख्ता प्रमाण ईडी के पास है। चूंकि सीएम को पता है कि वे भ्रष्टाचार में शामिल है, उनके पास बचाव का कोई रास्ता नहीं है, अंततः उन्हें जेल भी जाना ही होगा। इसी आशंका में वे ईडी के पास छह छह समन के बावजूद नहीं गए हैं। भाजपा प्रदेश मुख्यालय में रविवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने किसी अधिकारी का नाम लिए बगैर कहा कि कुछ अधिकारी अपनी करतूत से यहाँ जेल तक जा चुके हैं। कई और अधिकारी भी ऐसे हैं जिन्हें लगता है कि वे आजीवन वर्तमान सीएम के संरक्षण में सुरक्षित रहेंगे। साथ ही इस आधार पर वे करप्शन में भी लिप्त हैं। पर यह भी तय है कि वे जांच एजेंसियों के रडार पर है, उनके खिलाफ रिकॉर्ड जांच एजेंसियों के पास है। अंततः उन्हें जेल भी जाना होगा। मौके पर प्रदेश प्रवक्ता अविनाश कुमार, प्रदेश मीडिया प्रभारी शिवपूजन पाठक भी उपस्थित थे। आपकी Yojana आपकी सरकार aapke Dwar कार्यक्रम में picnic मनाने जाते हैं पदाधिकारी, शिविर खत्म होते ही फेंक दिए जाते हैं आवेदन, अमर बाउरी ने कहा। Jharkhand विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष और चंदन क्यारी विधानसभा सीट से विधायक अमर बाउरी ने आपकी Yojana आपकी सरकार aapke Dwar कार्यक्रम पर सवाल उठाया है। Palamu दौरे पर आए प्रतिपक्ष के नेता रविवार को सर्किट हाउस में पत्रकारों को संबोधित कर रहे थे। प्रतिपक्ष के नेता ने कहा कि अभी का समय लोग छुट्टियां मनाने के लिए जहां तहां जाते हैं। सरकार के पदाधिकारी भी डेढ़ महीने तक इस कार्यक्रम के माध्यम से picnic मना रहे हैं। तीन से चार घंटे तक कार्यक्रम मौज मस्ती में बिता रहा है। यह कार्यक्रम पूरी तरह से विफल साबित हो रहा है और लोगों की परेशानी धरी की धरी रह जा रही है। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि जैसे ही शिविर खत्म होता है, आवेदनों की गठरी बनाकर उसे फेंक दिया जाता है। अमर बाउरी ने कहा कि चार वर्षों तक सरकार ने राज्य हित में कोई भी कार्य नहीं किया। नतीजा बालू, Rojgar, विधि व्यवस्था आदि की समस्या काफी बढ़ी हुई है। सरकार में शामिल राजनीतिक पार्टियां के लोग झंडा बैनर के साथ शिविरों में नहीं जाकर सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग कर रहे हैं। प्रशासन को आगे कर Jharkhand सरकार पार्टी को आगे ले जाना चाह रही है। नेता प्रतिपक्ष ने आबो आवास योजना पर सवाल उठाते हुए कहा कि यह मात्र अफवाह है। हर शिविर में सैकड़ों आवेदन लिए जा रहे हैं, लेकिन लाभ किसी को नहीं मिलने वाला। बड़ी मुश्किलें दो से तीन लाभुक को प्रत्येक पंचायत लाभ दिया जा सकता है, जबकि सैकड़ों लोगों को आवेदन लिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि Jharkhand के साढ़े तीन करोड़ जनता की आवाज दबाने की कोशिश की गई। पांचवें विधानसभा में पहला ऐसा मौका था जब BJP प्रतिपक्ष में और बड़ी जिम्मेदारी निभाना चाहती थी, लेकिन चार साल तक नेता प्रतिपक्ष का दायित्व नहीं दिया गया। नतीजा बिना रोक टोक के सरकार चलती रही। मनमाने तरीके से और निरंकुश सरकार के चलने के कारण इसका खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। कई संगीन मामले सामने आए हैं। कानूनी शिकंजा में अफसर जेल के अंदर है। सीएम को छह बार ईडी का समन हो गया है। इससे बड़ा और दुर्भाग्य क्या हो सकता है।
आरक्षकों की बहाली में ओबीसी आरक्षण पर होने लगी है सियासत, सरकार पर रोस्टर घोटाले का भी है आरोप। राज्य में आठ हजार नौ सौ उन्नीस आरक्षकों की नियुक्ति होनी है। इससे पहले 20 दिसंबर को जेएसएससी की ओर से चार हजार नौ सौ उन्नीस आरक्षी पदों पर बहाली के लिए एडवर्टाइजमेंट जारी कर दिया गया था। 15 जनवरी से 14 फरवरी तक इसके लिए आवेदन भी मंगाए गए हैं। इधर जो है इस पद के लिए जिलावार नियुक्तियों में आरक्षण रोस्टर का पालन नहीं किए जाने को लेकर हंगामा शुरू हो गया है। राज्य के 24 में से एक दर्जन से अधिक जिलों में ओबीसी के लिए एक भी सीट तय नहीं किए जाने की शिकायतें आने लगी है। प्रदेश भाजपा सहित स्टूडेंट यूनियन, राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा सहित अन्य संगठनों ने इसे लेकर सरकार की नीयत पर सवाल शुरू कर दिया है। इधर जो है नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी के मुताबिक 16 जिलों से ओबीसी वर्ग के कैंडिडेट के हकमारी की खबर है। सरकार ने फिर एक बार युवाओं के साथ धोखा किया है। यह केवल घड़ियालू आंसू बहाने में प्रांगत है, उसे वास्तव में किसी वर्ग से प्रेम मोहब्बत नहीं है, वह केवल खानापूर्ति करना जानती है। हर वैकेंसी में कोई न कोई विसंगति पेच फंसा देती है। इस बार जो है इसका जोरदार विरोध होगा। प्रदेश प्रवक्ता ने सोशल मीडिया के जरिए सरकार की कथनी करनी को लेकर सीएम से सवाल किया है। कहा कि कभी 1932 का खतियान तो कभी ओबीसी के लिए 27% आरक्षण के नाम पर बार बार विधेयक लाकर बड़ी बड़ी बातें हो रही है, पर वर्तमान में चल रही आरक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया में ओबीसी के लिए सीटों की संख्या शून्य किए जाने की खबर है। आखिर CM Hemant Soren की कथनी और करनी में ऐसा अंतर क्यों है? पैंतीस हजार चार सौ अड़तीस सरकारी स्कूलों में खरीदी जाएगी खेल सामग्री। राज्य के सरकारी स्कूलों में खेल को बढ़ावा देने के लिए राज्य के पैंतीस हजार चार सौ अड़तीस सरकारी स्कूलों के खेल सामग्री खरीदने का निर्देश झारखंड शिक्षा विभाग के राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमार पासी ने जारी किया है। उन्होंने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी सह जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को पत्र जारी कर 15 जनवरी तक खेल सामग्री खरीदने का निर्देश दिया। खेल सामग्री के लिए अट्ठाईस दशमलव आठ आठ करोड़ की राशि स्वीकृत भी हुई है। जारी पत्र में वित्त वर्ष 2023-24 के लिए खेल सामग्री खरीदने के लिए दिशा निर्देश भी दिए गए हैं। जारी पत्र में कहा गया है कि केंद्र सरकार के प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड यानी कि पीएबी में खेल और शारीरिक शिक्षा के प्राथमिक विद्यालय और उच्च प्राथमिक विद्यालय मद में बाईस दशमलव एक पाँच करोड़ तथा माध्यमिक एवं सीनियर माध्यमिक मद में छह दशमलव सात दो करोड़ राशि स्वीकृत की गई है। इसे राज्य के सभी सरकारी विद्यालयों में खेल सामग्री खरीदने के लिए ट्रांसफर किया जा चुका है। राज्य के प्राथमिक विद्यालय को पाँच हजार, मध्य विद्यालय को दस हजार और माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक विद्यालय को पच्चीस हजार रूपये प्रति विद्यालय के दर से राशि का आवंटन किया गया है। धनबाद में खनन टास्क फोर्स ने एक सौ छप्पन टन अवैध कोयला लदे 11 वाहनों को किया जब्त। धनबाद में खनन टास्क फोर्स ने एक सौ छप्पन टन अवैध कोयला लदे 11 वाहनों को जब्त किया। डीसी वरुण रंजन के निर्देश पर कोयला एवं बालू के अवैध खनन, भंडारण एवं परिवहन के विरुद्ध कार्रवाई करते हुए जिला खनन टास्क फोर्स ने बीती रात गोविंदपुर, निरसा, बरवा अड्डा और बलियापुर में बड़े पैमाने पर औचक छापामारी अभियान चलाया। अभियान में अवैध कोयला लदे ग्यारह वाहनों को जब्त किया गया है।
जब्त वाहनों पर लगभग एक सौ छप्पन टन अवैध कोयला लदा हुआ था। निरसा में तीन, बरवाअड्डा में दो, बलियापुर में एक, गोविंदपुर में एक एफआईआर दर्ज की गई है। निरसा के सपन गोरई संकट मोचन इंडस्ट्रीज के मालिक अशोक तिवारी सहित ट्रक के चालक एवं मालिक पर प्राथमिकी दर्ज की गई है। जिला खनन टास्क फोर्स की टीम ने निरसा के खुदिया फाटक के पास ग्यारह दशमलव एक आठ जीरो एम टी अवैध कोयला लदा ट्रक को जब्त किया। पुलिस के साथ मुठभेड़ में शामिल जेजेएमपी का उग्रवादी गिरफ्तार, निशानदेही पर डुमरिया नाला जंगल से एक इंसास, चार राइफल समेत अन्य सामान बरामद। पुलिस मुठभेड़ में शामिल जेजेएमपी के एक उग्रवादी को गढ़वा पुलिस ने गिरफ्तार किया। गिरफ्तार उग्रवादी की निशानदेही पर एक इंसास, चार राइफल गोली समेत अन्य सामान बरामद किया है। गिरफ्तार उग्रवादी मनोज राम उर्फ मनोज कुमार गढ़वा जिला के रमकंडा थाना क्षेत्र स्थित दुर्जन का रहने वाला है। उसी की निशानदेही पर एक इंसास राइफल, एक इंसास राइफल का मैगजीन, आधा दर्जन पाँच दशमलव पाँच छह एम एम कैलिबर का गोली, चार तीन सौ पंद्रह बोर का राइफल, चार तीन सौ पंद्रह बोर में लगने वाले मैगजीन, चार तीन सौ पंद्रह बोर का गोली और दो गोली रखने वाले पाउच बरामद किया गया है। गढ़वा के एसपी दीपक कुमार पांडे ने रविवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया कि रंका थाना क्षेत्र स्थित डेंगुड़ा गांव में 17 दिसंबर को पुलिस और प्रतिबंधित नक्सली संगठन जेजेएमपी के एरिया कमांडर दुनेश उरांव की दस्ता के साथ मुठभेड़ की घटना हुई थी। मुठभेड़ के बाद सर्च अभियान के दौरान दुनेश उरांव दस्ता के सक्रिय उग्रवादी शिवपूजन भुइयार उर्फ शिवपूजन मुंडा के पास से अत्याधुनिक हथियार ए के सैंतालीस एवं दो मैगजीन सत्तर राउंड गोली के अलावा अन्य सामान को भी बरामद किया गया था। मुठभेड़ में शामिल जेजेएमपी नक्सली संगठन के अन्य उग्रवादियों की गिरफ्तारी के लिए छापामारी दल का गठन किया गया था। उक्त छापामारी दल ने मुठभेड़ में शामिल सक्रिय उग्रवादी मनोज राम उर्फ मनोज कुमार पिता राजेश राम उर्फ साहिब राम को देर रात गिरफ्तार किया गया। आ अब लौट चलें, रांची में मिलन समारोह का आयोजन, सुमन सिंह के नेतृत्व में महिलाओं ने थामा Congress का दामन। झारखंड प्रदेश Congress कमेटी द्वारा चलाए जा रहे कार्यक्रम आ अब लौट चले के तहत रांची के विद्यानगर के करम चौक में मिलन समारोह का आयोजन किया गया। सुमन सिंह के नेतृत्व में सैकड़ों की संख्या में महिलाओं ने Congress पार्टी का दामन थामा। इस मिलन समारोह में प्रदेश Congress अध्यक्ष राजेश ठाकुर मुख्य अतिथि के रूप में मौजूद थे। उन्होंने महिलाओं को संबोधित करते हुए कहा कि मल्लिकार्जुन खड़गे के सशक्त नेतृत्व एवं राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा से लोगों की Congress के प्रति आस्था बढ़ी है। यही वजह है कि आज इतनी बड़ी संख्या में महिलाएं Congress पार्टी का दामन थाम रही है।
दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहेगा। इसके साथ ही आज के खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।